ऑनलाइन बॉटनी में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज अपन बात करेंगे जेनेटिक्स की। जेनेटिक्स में इससे पहले आपने डिस्कस कर लिया है allelic gene interactions. Allelic gene interactions में कुछ एग्जांपल्स देखे हैं, जैसे कि incomplete dominance, codominance, lethal gene, multiple allelism and pleiotropic gene interactions. उसके बाद में थोड़ी सी बात अपन करी थी कि नॉन एलिलिक जीन इंटरेक्शंस क्या होता है और आज अपन उसी टॉपिक को वापस ब्रीफली देखते हैं। जो नॉन एलिलिक जीन इंटरेक्शंस होता है उसका ये मतलब है कि यदि दो जीन्स, दो डिफरेंट डिफरेंट जीन्स और उनके एलील्स के बीच में इंटरेक्शन होता है और कोई नया इफेक्ट दिखाई देता है तो उसे कहा गया था non allelic gene interactions. Non allelic gene interaction. Non allelic gene interactions में बहुत सारे एग्जांपल्स देखने को मिलेंगे, लेकिन आज अपन जिसकी बात कर रहे हैं और वो है कॉम्प्लीमेंट्री Gene. कॉम्प्लीमेंट्री Gene क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री Gene, इसको एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करते हैं, समझते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं fruit colour in Lathyrus odoratus. इसके पुष्प के, sorry, flower colour, not fruit, flower colours in Lathyrus odoratus. Lathyrus odoratus के पुष्प के अंदर हम, पुष्प के रंगों के अंदर हम ये एक नॉन एलिलिक जीन का इंटरेक्शन, जिसे हम कॉम्प्लीमेंट्री Gene कहेंगे, वो एग्जाम्पल देखने को मिलेगा। यहाँ क्या होता है कि दो डोमिनेंट जीन्स, दो डोमिनेंट जीन जो हैं, जो सेपरेट सेपरेट रहते हैं तो वो अपना एक इफेक्ट दिखाते हैं सेपरेटली, लेकिन जैसे ही दोनों डोमिनेंट जीन्स एक साथ आ जाते हैं तब वो एक नया इफेक्ट दिखाते हैं। यानी यूँ कहें कि जब दोनों डोमिनेंट हैं वो सेपरेट, लेकिन जैसे दोनों डोमिनेंट आ गए तो एक नया इफेक्ट, यानी दोनों डोमिनेंट जीन जो हैं वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री के रूप में काम कर रहे हैं, संपूरक के रूप में काम कर रहे हैं। कॉम्प्लीमेंट्री Gene को हिंदी में संपूरक जीन भी कहा जाता है। देखते हैं, हाँ, ये एक कंडीशन जहाँ पे कैपिटल सी कैपिटल सी एक फ्लावर के वाइट कलर के फ्लावर उत्पन्न करते हैं और ये कैपिटल पी कैपिटल पी और स्मॉल सी स्मॉल सी के साथ, देखो ये कैपिटल और ये कैपिटल, ये दोनों ही कंडीशन में इस प्लांट में वाइट कलर के फ्लावर बनते हैं। लेकिन जैसे ही इन दोनों के बीच में क्रॉस होता है, ये अपन पी वन, जो पहली जनरेशन आती है एफ वन पीढ़ी जो मिलती है उसमें capital C small C capital P और स्मॉल पी, देखिए इससे यही आएगा। तब क्या होता है कि एक नए कलर के पुष्प, और वो होते हैं बैंगनी कलर के, फ्लावर कलर, पर्पल कलर्ड के पुष्प मिलते हैं पहली जनरेशन में। इसका यहाँ ये मतलब है कि कैपिटल सी और कैपिटल पी दोनों जो हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री हैं एक दूसरे के। अब अपन इसका नेक्स्ट जनरेशन देखते हैं ऑन सेल्फिंग, यानी एफ टू जनरेशन निकालते हैं और एफ टू जनरेशन में फिनोटाइप रेशियो निकालते हैं। ये अब हमारे नेक्स्ट पीढ़ी के नेक्स्ट पेरेंट्स रहेंगे, capital C small C capital P small P, capital C small C capital P small P, cross करवा रहे हैं capital C small C capital P small P के साथ। ये पेरेंट्स नंबर दो। अब हम बनाएंगे इसके गैमेट्स। गैमेट्स यहाँ जो है एन बराबर जो है, यहाँ पे एन बराबर एक और दो है, और एन बराबर दो है मतलब ये two to the power N, N का मतलब यहाँ हो गया कि चार प्रकार के गैमेट्स बनेंगे। कौन कौन से चार प्रकार के गैमेट्स बनेंगे, डायरेक्टली हम उसको चेकर बोर्ड में ही लिखते हैं। चार प्रकार के गैमेट्स को डायरेक्टली अपन चेकर बोर्ड में ही लिखते हैं। Capital C capital P, capital C small P, small C capital P, small C small P. ये चार प्रकार के गैमेट्स इसको अपने अरेंज कर दिए हैं चेकर बोर्ड में एफ टू जनरेशन निकालने के लिए।
क्या किया है देखिए, हमने इसके गैमेट्स बनाए हैं। जो गैमेट यहाँ पे ये, ये गैमेट जो हैं ये, ये वाले मेल गैमेट्स हैं और ये वाले फीमेल गैमेट्स हैं, जिसको कि चेकर बोर्ड कहा जाता है, जो रिग्नाल्ड सी पुनित ने प्रपोज किया था। Capital C capital C capital P capital P, इस कंडीशन में क्योंकि ये जो है ये यहाँ पे सी भी आ रहा है पी भी आ रहा है, तो इस प्रकार के जो पुष्प होंगे वो होंगे purple. Capital C capital C capital P small P, तब यहाँ पर भी कैपिटल सी भी आ रहा है पी भी आ रहा है, तो ये होंगे purple. Capital C small C capital P capital P purple. Capital C small C capital P small P purple. तो इस वाले रो में तो सारे के सारे हमें पर्पल कलर के पुष्प देखने को मिल रहे हैं। Capital C capital C capital P small P, यहाँ पर भी purple. Capital C capital C small P small P, यानी ये जो है यहाँ पे दो डोमिनेंट नहीं है यहाँ पे, तो ये वाइट कलर के पुष्प। Capital C small C capital P small P, ये होंगे वापस purple. Capital C small C small P small P, ये होंगे वापस white. Capital C small C capital P capital P purple. Capital C small C capital P small P purple. Capital sorry small C small C capital P capital P white. Cap small c small c capital P small p white. Capital C small c capital P small p purple. Capital C small c cap small p small p white. Cap small c small c capital P small p white. Small c small c small p small p white. तो देखते हैं कि हमारा फिनोटाइप रेशियो क्या आया है।
किस किस का? पर्पल और वाइट के बीच में। एक पर्पल, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। नाइन तो आगे पर्पल, बाकी बचेंगे सात। कौन कौन से सात? White, one, two, three, four, five, six और सेवन। सेवन आगे वाइट। तो ये जो रेशियो जो है वो variant from dihybrid cross, dihybrid cross का रेशियो आता था nine is to three is to three is to one, जो कि उससे अलग आया है। इसका मतलब ये है कि यहाँ डोमिनेंसी नहीं है, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट नहीं है, यहाँ पे दो जीन जो हैं वो इंटरेक्ट कर रहे हैं और उसकी वजह से ये हमारा रेशियो जो आया है वो नाइन इज टू सेवन है। क्लियर? अब अपन एक और एग्जांपल लेते हैं जीन इंटरेक्शंस का, और वो भी non allelic, non allelic gene interactions का, जिसको अपन नाम दे रहे हैं duplicate gene. Duplicate gene, duplicate gene, द्विक जीन। इसका यहाँ ये मतलब है कि दो डोमिनेंट जीन्स जो कि एक दूसरे के डुप्लीकेट होंगे, एक दूसरे के द्विक होंगे। यहाँ अपन एग्जाम्पल लेते हैं कैप्सेला के फ्रूट का आकार का, जहाँ पे दो तरह का आकार देखने को मिलता है। एक होता है त्रिभुजाकार, जिसके लिए ये जीन रेस्पॉन्सिबल है, और एक होता है टॉप शेप्ड। त्रिभुजाकार कुछ इस तरह का कह सकते हैं आप, और इसका जो है वो कुछ इस तरह का कह सकते हैं आप। ठीक है, जब ये पहली generation capital A small B, तब आता है त्रिभुजाकार।
तो ये तो डोमिनेंस जैसा है, तो फिर नया क्या चीज़ है? नया यहाँ पे ये है कि ए और बी जीन में से, क्योंकि अपन कह रहे हैं कि ए जीन डुप्लीकेट है बी का और बी जीन डुप्लीकेट है ए का, यानी सारे स्मॉल ए स्मॉल बी और कैपिटल बी आ गया तब भी त्रिभुजाकार, एक कैपिटल बी आ गया और सारे स्मॉल आ गए तब भी होगा त्रिभुजाकार, यानी ए और बी एक दूसरे के डुप्लीकेट के रूप में, डुप्लीकेट के फॉर्म में काम कर रहे हैं। देखते हैं कैसे, ऑन सेल्फिंग, इसका अपन सेल्फिंग करवाते हैं और एफ टू जनरेशन निकालते हैं। अब हमारा पेरेंट्स नंबर दो ये है, P two capital A small A capital B small B cross करवा रहे हैं, कैपिटल ए स्मॉल ए वाला, ये वाला है ट्रायंगुलर। अब निकालेंगे गैमेट्स, गैमेट्स एन बराबर दो, तो चार प्रकार गैमेट्स चेकर बोर्ड में ही डायरेक्ट लिख लेते हैं, चेकर बोर्ड में ही इसको लिखते हैं, capital A capital B capital A small B small A capital B small A small B, capital A capital B capital A small B small A capital B small A small B. Male gametes और female gametes. Capital A capital A capital B capital B triangular, capital A capital A capital B capital B triangular, ये कंडीशन, ये कंडीशन ट्रायंगुलर, ये कंडीशन, ये कंडीशन ट्रायंगुलर, ये कंडीशन, ये कंडीशन ट्रायंगुलर, ये कंडीशन, ये कंडीशन। देखो अब यहाँ पे कैपिटल बी नहीं है, कैपिटल सिर्फ ए ही है, ट्रायंगुलर। यदि अपन कह रहे हैं कि बी की वजह से कैपिटल बी आ रहा है तब भी ठीक है, यदि अपन कह रहे हैं ए की वजह से आ रहा है तब भी ठीक है, क्योंकि ए का काम बी कर रहा है, बी का काम ए कर रहा है।
ये देखिए अब यहाँ पे तो एक ही वजह से था, और यहाँ पे देखिए क्या सिर्फ B triangular, single B triangular, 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 triangular. हम्म, यहाँ ना तो कैपिटल ए है और ना ही कैपिटल बी, तो ये हो जाएगा टॉप शेप्ड। ठीक है, तो फिर हमारा जो फिनोटाइप रेशियो है वो क्या है देखते हैं। किस किस का phenotype ratio, top sorry triangular versus top shape. कितने हैं ट्रायंगुलर, टॉप शेप एक ही लग रहा है, ट्रायंगुलर हो गए फिफ्टीन इज टू वन, पंद्रह अनुपात एक। ये आ गया हमारा duplicate gene. A gene is duplicate to B gene, यानी यहाँ पे ए और बी जो इंटरेक्ट करके जो काम ए कर रहा है वो बी कर रहा है, और बी कर रहा है वो ए कर रहा है, यानी दोनों का काम एक दूसरे कर रहे हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं अपन एक और जीन इंटरेक्शन का, और वो भी नॉन एलिलिक जीन इंटरेक्शन, जिसे कह रहे हैं अपन एपिस्टेसिस, प्रबलता। एपिस्टेसिस, प्रबलता। एपिस्टेसिस या प्रबलता का मतलब है कि a non allelic gene, a non allelic gene which suppressed the, the gene effect of other genes effect. एक जीन जो दूसरे जीन के प्रभाव को रोक देता है, दबा देता है, उसे अपन कह रहे हैं एपिस्टेसिस या epistatic gene. Effect known as, known as epistatic gene and, and phenomenon, जो फिनोमेना है is called as epistasis. और इस प्रकार के फिनोमेनन को अपन कहते हैं एपिस्टेसिस। जो एक जीन दूसरे जीन के प्रभाव को जो रोक दे रहा है उसको उस वाले जीन को कह रहे हैं एपिस्टेटिक जीन, और इस प्रकार के पूरे के पूरे फिनोमेनन को कह रहे हैं एपिस्टेसिस। दूसरा जीन जिसका इफेक्ट रुके जा रहा है उसे कह रहे हैं हाइपोस्टेटिक Gene. जीन जिसका इफेक्ट रुके जा रहा है hypostatic gene, gene whose effect are suppressed known as hypostatic gene. वह जीन जिसका प्रभाव रुक जाता है उसे कह रहे हैं हाइपोस्टेटिक जीन। यहाँ पे ये एपिस्टेटिक जीन जो है वो दो तरह का हैं, या दो तरह के एपिस्टेटिक जीन हम देखने को मिलते हैं कॉमनली, जिसमें अपन आज बात करेंगे डोमिनेंट एपिस्टेसिस और रिसेसिव एपिस्टेसिस। तो पहले अपन लेते हैं आज रिसेसिव एपिस्टेसिस। रिसेसिव एपिस्टेसिस, इसका यह मतलब है कि जो रिसेसिव जीन जो दूसरे डोमिनेंट जीन के इफेक्ट को सप्रेस कर देगा। क्या मतलब है देखते हैं वापस। मैं अगर लिखूं तो आ, आ recessive, recessive gene can suppressed the gene effect of, of dominant gene, dominant gene in, in homozygous condition, in homozygous condition. अप्रभावी जीन जो कि प्रभावी जीन को होमोजाइगस कंडीशन में रोक देगा और उस, उसे कह रहे हैं रिसेसिव एपिस्टेसिस और रिसेसिव एपिस्टेटिक जीन। इस प्रकार का एग्जाम्पल देखने को मिलता है coat colour in mice, in mice, mice या चूहों के त्वचा के रंग में।
कलर्ड माइस क्रॉस करवाते हैं एल्बिनो के बीच में, बिल्कुल white albino mice, capital C capital C साथ में स्मॉल ए स्मॉल ए, ये कलर कंडीशन है सी सी की वजह से। एल्बिनो ये कंडीशन देखो, ये रिसेसिव कंडीशन और होमोजाइगस एल्बिनो बन जाए, इसकी वजह से एल्बिनो बन गई, साथ में इसका ये डोमिनेंट Gene, ये बड़ा प्रभावी है और ये प्रभावी जो है ये इसके ऊपर भी प्रभावी बनता है। अगर इसके गैमेट्स वही बनेंगे F one capital C small C capital A small A. ये जो कलर है ये थोड़ा सा भूरा इफेक्ट दिखाता है, उसे, उसे जो है भूरा दूसर कहा जाता है, ब्राउनिश टाइप का कलर। देखिए क्या बात कर रहे हैं अपन कि रिसेसिव एपिस्टेसिस, ये कैपिटल Gene, ये स्मॉल रिसेसिव Gene, ये डोमिनेंट Gene, रिसेसिव Gene, लेकिन ये जो डोम, ये रिसेसिव कंडीशन है, इस वाले Gene को, इस वाले Gene के प्रभाव को रोक के दे, रोक दे रहा है, दबाए दे रहा है कि ऐसी कंडीशन जिसमें जो रिसेसिव Gene डोमिनेंट Gene के प्रभाव को रोक रहा है। और ये जो इफेक्ट दिखाता है ये दिखाता है अगोटी। अगोटी का मतलब भूरा, दूसर, भूरा दूसर कलर। यहाँ पे ये कैपिटल है, कलर होना चाहिए, लेकिन ये इसके ऊपर भी एक तरह से डोमिनेंट है क्योंकि यहाँ रिसेसिव दोनों आ ही नहीं रहा है। अब इसका अपन सेल्फिंग करवाते हैं, सेल्फिंग और एफ टू जनरेशन निकालते हैं। ऑन सेल्फिंग पेरेंट्स हैं हमारे P two, capital A small A capital, sorry ये कंडीशन, वही चार रंग गैमेट बनेंगे, कैपिटल ए, ये, ये, ये और ये।
मेल गैमेट भी लिख लेते हैं। मेल गैमेट फीमेल गैमेट क्या होगा? ए आ रहा है अगोटी, क्या होगा? ए आ रहा है agouti colour, capital C small C capital A capital A agouti, C small A ये, ये condition agouti, capital C capital C small A capital A small A agouti, capital C capital C small A small A. अब यहाँ पे कैपिटल ए नहीं है तो ये कलर वही कैपिटल सी है तो ये हो जाएगा coloured, capital C small C capital A small A agouti, capital C small C small A small A, ठीक लिखा है, हाँ। कैपिटल सी तो coloured, capital C small C capital A capital A, ये देखो ए आ रहा है तो agouti, capital C small C इस कैपिटल ए स्मॉल ए, ठीक है, अगोटी ए आ रहा है, कैपिटल सी सॉरी दोनों स्मॉल सी स्मॉल सी और कैपिटल ए कैपिटल टी। देखो यहाँ पे अब ये ए है तो आना चाहिए अगोटी, क्योंकि डोमिनेंट है और वो कैपिटल सी पर भी डोमिनेंट है, लेकिन क्योंकि ये होमोजाइगस कंडीशन रिसेसिव आ गया तो क्या आ जाएगा albino, capital small C small C, हाँ स्मॉल सी आ गया एल्बिनो, कैपिटल सी स्मॉल ये ए agouti, capital C small C ये, ये कंडीशन क्या हो गया coloured, small C small C capital A albino, Small c small c capital small a small a albino. तो तीन तरह के फिनोटाइप मिलेंगे हमें। फिनोटाइप रेशियो देखते हैं और ये फिनोटाइप रेशियो आ रहा है किन किन के बीच में। एक आ रहा है अगोटी, दूसरा आ रहा है कलर्ड और तीसरा आ रहा है एल्बिनो। एल्बिनो तो क्या रेशियो दिख रहा है इनमें, देखने देख, देखते हैं कितने हैं agouti. One two three four five six seven eight nine, nine आ गया अगोटी। कलर्ड कितने हैं? Coloured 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 one two three, तीन कलर्ड आ गए। एल्बिनो कितने हैं? One two three four, nine is to three is to four. ये डिफ्लेक्ट है अगेन डायहाइब्रिड के डोमिनेंस के इफेक्ट के से। अगोटी नौ, कलर तीन और एल्बिनो चार। यानी ये वापस हमें ये दिखाता है कि यहाँ कहीं ना कहीं जो है जीन एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे अपन किसका एग्जांपल दिखाएं, रिसेसिव एपिस्टेसिस का। इसका मतलब ये है कि रिसेसिव जीन वो भी होमोजाइगस कंडीशन में जब होगा तो डोमिनेंट जीन के इफेक्ट को भी रोक देगा, सप्रेस्ड कर देगा। Thank you.